हेलो दोस्तों, कैसे हो? दोस्तों आज के इस टॉपिक के अंदर हम बात करने वाले हैं कि MS Access 2013 में Table Join कैसे करें। सो दोस्तों इस बेसिक इस टॉपिक के अंदर हम सीखने वाले हैं how to use inner join, how to use left outer join, how to use right outer join. ये मैंने लेफ्ट लिख दिया, इसको मैं सही कर दूंगा, राइट आउटर जॉइन। ठीक है, ठीक है। हम हमारे पास दो सीट है, तो हम सीखने वाले हैं कि inner join, left outer join और राइट आउटर जॉइन होता क्या है। तो उसके लिए मैं देखो थ्योरी समझाने से पहले ही मैं प्रैक्टिकल पे चलता हूँ। तो उसके लिए क्या करते हैं, देखो दो मेरे पास Table है, एक एम्प्लॉय डिटेल्स है, एक एम्प्लॉय सैलरी है। जॉइन का मतलब क्या होगा, ये Table और ये Table दोनों का डेटा एक जगह हो जाएगा। जैसे ये 1001 सीता कुमारी है, 1001 सीता कुमारी का कंट्री इंडिया है और मोबाइल नंबर ये है। तो ये मेरे को साथ में दिखे, ये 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 और इसके बाद इसकी वो कंट्री और टेलीफोन नंबर, या पहले मेरे को ये दिखे 1001 ये ये और उसके बाद ये दिखे। तो उसके लिए ये होता क्या है, ये रिलेशनशिप में होता है दोस्तों। इसके लिए आपको रिलेशनशिप क्रिएट करना होता है। तो आपको क्या करना है, डेटाबेस टूल में जाना होता है, रिलेशनशिप में जाना होता है, यहाँ से आपको शो Table करनी होती है, यहाँ से एम्प्लॉय डिटेल पे क्लिक कर देना है, एक Table, और ये आपकी एम्प्लॉय सैलरी दो सीट आ गई है। ठीक है, ये आपकी लेफ्ट Table, ये आपकी राइट Table जो आपके हाथ की तरफ आ रही है। ठीक है, अब इससे इस की से मैं इस की को ऊपर रख दूंगा, इस की से इस की के ऊपर रखते ही ये देखो, और इसको मैं क्रिएट कर दूंगा। ठीक है, तो जैसे क्रिएट करूंगा तो क्या होगा, ये मेरी क्या हो गई, एक रिलेशन बन गया। अब इस रिलेशन के अंदर आपके पता है एक जॉइन होता है, जॉइन टाइप, है ना। इस जॉइन टाइप को समझना है। ये आपको पता है Table क्वेरी क्या होती है कि इस Table का डेटा इस Table के ऊपर बेस है, किसके ऊपर, इसके ऊपर बेस है, है ना। तो हम इस जॉइन टाइप को समझते हैं। तीन जॉइन होते हैं, inner join, left join, outer right join. तो सबसे पहले ये देखो तीन है, ओनली इंक्लूड रो वेयर जहां पे joint field from both the table are equal. इसे इक्वल Table भी बोला जाता है, इक्वल जॉइन भी बोला जाता है। क्यों बोला जाता है कि आपके जो डेटा है इस एम्प्लॉय डिटेल में और एम्प्लॉय सैलरी डिटेल में जो दोनों एकदम सेम मैच होंगे उन्हीं को दिखाया जाएगा, उसके अलावा कोई डेटा को नहीं दिखाया जाएगा। तो इसको ओके करते हैं और यहाँ से दोबारा ओके करते हैं। तो जैसे ही ये ओके कर दिया हमने तो क्या होगा, ये डेटा इसमें और इसमें जो सेम है वो दिखाया जाएगा। तो इसमें जैसे 1014 है 1014 है ही नहीं, इसमें 1006 है, इसमें 1006 है ही नहीं, तो इनको नहीं दिखाया जाएगा, जो 0 0 1 2 3 तक दिखाया जाएगा, 0 0 0 0 भी नहीं आएगा, 1 2 3 4, क्या इसमें 4 है? नहीं है, तो 1 2 3 का ही डेटा दिखाया जाए। तो अब ये दिखाएंगे कैसे सर? रिलेशनशिप तो बन गया हमारा, है ना, ये रिलेशनशिप हमने बना दिया, तो इसको क्या करते हैं, सेव कर देते हैं और यहाँ से क्लोज कर देते हैं। क्लोज करने के बाद इसको भी क्लोज कर देते हैं और इसको भी क्लोज कर देते हैं। अब हमें क्या करना है, क्रिएट में जाना है और यहाँ से एक क्वेरी डिजाइन करनी है। जैसे कुछ भी आपको करना है इन चीज़ों को, तो उसके लिए आपको क्वेरी डिजाइन करनी होती है। तो यहाँ से हम क्वेरी डिजाइन पे क्लिक करते हैं और यहाँ से सीट चूज करते हैं, पहली एम्प्लॉय डिटेल और दूसरी एम्प्लॉय सैलरी, और क्लोज कर देते हैं। अब ये देखिए इन दोनों के बीच अब जो भी डेटा होगा, है ना, वो इनसे मैच, सॉरी मैंने सेम डेटा उठा दिया, रिमूव टेबल, यहाँ से इसमें ये आ गया डेटा। अब आपको तो यहाँ से हमने एक सीट चूज कर ली थी, अब दूसरी कर लेते हैं। तो दूसरी सीट करने के लिए क्या करते हैं, या तो यहाँ से आप, सॉरी एक सेकेंड माय फ्रेंड, क्या करते हैं हम दोबारा से भी कर सकते हैं। तो हम यहाँ से डिलीट, यहाँ से इसको भी डिलीट, और यहाँ से मैं प्रॉपर्टी सीट टेबल, ठीक है, टेबल नेम्स, ठीक है, ये भी हटा देते हैं। फिर मैं आपको क्या करना है, view data sheet view, okay, must have destination, ठीक है, हम यहाँ से रिमूव टेबल, यहाँ से इसको क्लोज, और do you want to save, no. फिर यहाँ से क्रिएट में जाते हैं, यहाँ से क्वेरी डिजाइन पे जाते हैं, शो टेबल्स, ठीक है, शो टेबल्स में हम एम्प्लॉय डिटेल्स और employee salary, okay and close, है ना, ये हमारे बीच इसके लिंक बन गए, ठीक है। अभी हमें क्या करना है, इन पे ना जो जो हमें डेटा चाहिए ना उसके उस पे हम डबल क्लिक करते जाएंगे। सबसे पहले एम्प्लॉय आईडी, उसके बाद जैसे मान लो मेरे को एम्प्लॉय नेम चाहिए तो एम्प्लॉय नेम, उसके बाद जो आपको जैसे चाहिए, उसके बाद कंट्री चाहिए, उसके बाद उसका मोबाइल चाहिए, उसके बाद डेट ऑफ ज्वाइनिंग चाहिए, उसके बाद मंथ चाहिए, बेसिक सैलरी चाहिए, पीएफ चाहिए, सैलरी चाहिए, मेल चाहिए, ठीक है, ये सारे आइटम आ गए।
आप मेरी आ जाओ।
और इस पे हम दो बार क्लिक करेंगे नहीं, क्योंकि एक बार यहाँ से कर चुके हैं तो इस पे वापस करने का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। अब क्या करते हैं, इसको सेव कर देते हैं। जैसे ही सेव करते हैं और इस पे लिख देते हैं इनर Join, ठीक है, इनर Join, Join, okay और ओके। जैसे ही मैं यहाँ से इनर Join करता हूँ तो यहाँ पे एक इनर Join क्वेरी बन चुकी है, इसको हम क्लोज कर देते हैं। अब यहाँ पे इस पर डबल क्लिक करते हैं। जैसे ही डबल क्लिक करते हैं तो मैंने क्या बोला था, 0 0 1 2 और 3, तीन ही बंदों का डेटा आएगा। अब आप देख सकते हो यहाँ से 0 0 1 0 0 2 0 0 3, ये ये this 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 this, उसकी सारी डिटेल आ चुकी है। हमने फेच कर लिया है उसका। हमें यदि हमें पूरी डिटेल नहीं चाहिए थी तो हम नॉर्मली यहाँ से देख रहे थे, पर हमने रिलेशन लगा लिया तो उसकी वजह से हमारा पूरा डेटा यहाँ से इनर Join से हो गया है। अब हम दूसरे डेटा की तरफ बात करते हैं। क्लोज कर देते हैं, क्लोज कर देते हैं और इसको भी क्लोज कर देते हैं। हम दूसरी क्वेरी क्रिएट करते हैं, ठीक है ना। उससे पहले हमें क्या करना है, रिलेशन में जाना है। तो डेटाबेस से आप रिलेशन में जा सकते हो, ठीक है। ये रिलेशनशिप हमारा खुल चुका है, ठीक है। यहाँ से ये रिलेशनशिप बनाया था। अब क्या करना है, इस पर क्लिक करके यहाँ से एडिट रिलेशनशिप करना और Join टाइप पे करना है, दूसरे पे जाना है। Include all records from employee details and only those record from employee salary where the joint fields are equal. ये होता है लेफ्ट। तो ये क्या कह रहा है कि आपके जो एम्प्लॉय डिटेल यानी आपके लेफ्ट हैंड की तरफ है, employ all the record from employee detail and only those record, only only those record from employee salary जो आपके राइट हैंड की तरफ है, where the joint fields are equal. तो यानी मैं ये कहूँ कि इसके अंदर के सारे डेटा यहाँ पे शो, शो होंगे टेबल में और इसके नहीं होंगे। इसके वही डेटा शो होंगे जो इसमें मैच होंगे, बाकी चाहे इसके डेटा इसमें मैच हो चाहे ना हो वो तो सारे होंगे। तो ये इसे बोलते हैं लेफ्ट आउटर Join. ओके, तो इसे ओके किया, इसे ओके किया, ये हमारा हो गया। इसको हम क्या करते हैं, सेव करके क्लोज कर देते हैं। क्रिएट में जाते हैं और क्वेरी डिजाइन पे जाते हैं, यहाँ से एम्प्लॉय डिटेल को चूज करते हैं और यहाँ से एम्प्लॉय सैलरी को चूज करते हैं और इसको क्लोज कर देते हैं। वैसे ही वापस से डिटेल ले लेते हैं, जैसे एम्प्लॉय आईडी पे डबल क्लिक करते हैं, वही वैसा का वैसा ही ले लेंगे, पर चीज़ें दिखाएगा वही जो sorry this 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 this, ठीक है। डेटा वही दिखाएगा यहाँ पे जो इसमें सारा होगा, इसमें चाहे हो चाहे ना हो, पर इसका ही डेटा शो होगा जो, और इसमें से वही होगा जो इसमें मैच हो रहा है, यानी लेफ्ट आउटर की तरफ होगा। तो इसे सेव कर लेते हैं, इसे बोलते हैं हम left outer join, outer join. आप समझ रहे होंगे शायद।
ठीक है, इसको क्या करते हैं, बंद कर देते हैं, क्लोज, और इस पर डबल क्लिक करते हैं। तो ये देखिए जो लेफ्ट के तरफ जो कंट्री थी वो तो देखो सारी आएगी। मैंने क्या बोला, लेफ्ट टेबल का डेटा तो पूरा शो होगा, है ना, पर राइट टेबल का वही डेटा शो होगा। ये राइट का है, सैलरी डिटेल का है, जो सीता, अरविंद और श्याम, ये डेटा उसमें थे ही नहीं। देखो एम्प्लॉय सैलरी में 1012 भी नहीं है, 1013 भी नहीं है और 1014 भी नहीं है। और इसमें देखो एक हज़ार zero, zero zero one, zero two, बारह, तेरह, चौदह सब है। तो लेफ्ट आउटर ज्वाइन का मतलब क्या होगा, जो लेफ्ट आपके लेफ्ट हैंड की तरफ रिलेशनशिप में थी, है ना, वो सीट का सारा डेटा इसमें यहाँ पे आ जाएगा, पर राइट साइड, साइड वाली सीट का डेटा नहीं आएगा। और वाइस वर्सा राइट सीट का भी ऐसा ही होगा कि राइट वाले में राइट का पूरा आ जाएगा, ये वाला डेटा आना ये पूरा आ जाएगा, पर ये 12, 13, 14 और 0 वाले डेटा नहीं आएंगे। तो इसका भी एक बार देख ही लेते हैं हम, जब इतना कर ही रहे हैं तो। तो क्या करते हैं हम डेटाबेस में चलते हैं, यहाँ से रिलेशनशिप में जाते हैं, यहाँ से इस पर एडिट करते हैं, जॉइन टाइप करते हैं, ये include all the record from employee salary, यानी राइट साइड का जो भी डेटा आपके हैंड के राइट हैंड की तरफ जो भी डेटा होगा वो सारा आ जाएगा, पर इसका डेटा लेफ्ट का डेटा वही आएगा जो इसमें होगा। ओके ओके, इसको क्लोज सेव कर देते हैं, क्लोज कर देते हैं, है ना। यहाँ से क्या करते हैं, क्रिएट में आते हैं, क्वेरी डिजाइन करते हैं, एम्प्लॉय डिटेल ले लेते हैं और सैलरी डिटेल ले लेते हैं, क्लोज कर देते हैं। वही एम्प्लॉय ये ले लेते हैं, एम्प्लॉय नेम ले लेते हैं, डीओ सॉरी कंट्री ले लो, फिर मोबाइल ले लो, फिर date of J M N, salary, PF sorry PF, total salary, male, ठीक है, एंड कंट्रोल एस, ठीक है, इसे हम कंट्रोल एस कर देते हैं, सेव। इसे बोलते हैं right outer join, outer join. तो शायद आप समझ चुके हैं कि क्या होता है, ठीक है। और इसको बंद कर देते हैं और इस पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो जो सीता, अरविंद, श्याम, राजा, संजय, अरुण, इंडिया, पाकिस्तान, अमेरिका, इनके डेटा आ चुके हैं। आप अब ये देखोगे कि यहाँ पे ये डेटा क्यों नहीं आया ना, इसका रीजन मैं बताता हूँ। Right outer join design view में जाएंगे यहाँ से, ठीक है, और जो आपने ये एम्प्लॉय डेटा लिया था, है ना, इसको आप यहाँ से पेस्ट कर सकते हो। दूसरा डेटा किसका लोगे यहाँ से आप, ओके, है ना, यहाँ से ये एम्प्लॉय डिटेल का ना लेके आप एम्प्लॉय सैलरी का ले लो, है ना, इसका डेटा उठाओ, ये एम्प्लॉय आईडी हमने इस पे डबल क्लिक किया था ना, आपको इसको करना है तो उसके सारे जो एम्प्लॉय आईडी है वो दिखेंगे, ठीक है। सेव, और फिर यहाँ से डबल कर लेते हैं राइट क्लिक पे। तो आप देख सकते हो जो ये इसके डेटा थे वो सारे दिख रहे हैं, उसके डेटा थे ना जो एम्प्लॉय डिटेल के, वो कोई डेटा नहीं आ रहा है ना, तेरह चौदह बारह तेरह चौदह और जीरो वाला डेटा यहाँ पे नहीं आ रहा है। और जो कंट्री और मोबाइल नंबर उसके आ चुके हैं जो उससे मैच हो रहे थे। तो शायद आप समझ चुके होंगे। सो, कैसा लगा वीडियो? वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन भी दबा दे। थैंक यू दोस्तों।